नेपाल में भूकम के बाद जिस तेजी के साथ मैत्री अभयान चलाए गया ये उस अभयान की सफलता का ही नतीजा है कि बड़ी संख्या में लोगों को सुरक्षित निकला गया अलांकि ये अभयान अभी भी जा रही है जब तक नेपाल के अंदर एक भी आदवी असुरक्ष रहेगा उसे निकाल कर सुरक्षित इस्तान पर पहुंचा आए जाएगा और ये बहुत बड़ी सबलता इस मैत्री अभयान की है कैमरामेन आनंद प्रकाश के साथ मीरस सिंग डिडी न्यूज काटमांडू